आज हम लोग बात करेंगे क्लैसिफिकेशन ऑफ कम्प्यूटर्स की क्लैसिफिकेशन ऑफ कम्प्यूटर्स यानि कि जो भी जितने भी तरह के हमारे जो कम्प्यूटर देवलप्मेंट से लेकर आज तक जो भी अबलेबिल हैं उनको हम किन किन कैटेगरीज में क्लैसिफाई कर सकते हैं ठीक है तो देखिए डिपेंडिंग अपॉन दा वैरियस पैरामीटर पहला तो है आपका की जनरेशन बेस्ट क्वालिफिकेशन जनरेशन का भी हमने प्रिविएस लेक्चर में पूरी आपको वीडियो डाली हुग यह जनरेशन की क्यान चाहिए तो इसको रीफर कर सकते हैं तो पहला तो होगि audi आपका जनरेशन बेस्ट कलैसिफिकेशन की कौण सा कम्प्यूटर कब हुआ कैसे डिलेप्पमेंट हुआ यह सारी चीजह थी थीख है पहला तो होगिया आपका जनरेशन बेस्ट दूसरा ज अता है दूसरा बेस्ट मतलब अभी इसको हम डीप में डिसकस करेंगे परपस बेस्ट परपस बेस्ट क्लासिफिकेशन कि किस परपस के लिए कंप्यूटर वो कंप्यूटर बनाया गया है ठीक है तीसरा है आपका फंक्शन बेस्ट तीसरा है आपका फंक्शन बेस्ट क्लासिफिकेशन और चौथा है आपका आप कह सकते हैं ब्रांड बेस्ट ब्रांड क्या है काईदे से दोसको चलिए ठीक है आप कह सकते हैं अब पहला जो है आपका ये ब्रांड बेस्ट क्लासिफिकेशन अच्छा इसमें एक चीज और है ब्रांड बेस्ट हो गया और इसमें आपका एक चीज जो सबसे इंपर्टेंट रहे गया लास्ट में आप लिख सकते हैं साइज बेस्ट size वो बहुत important चीज है size based classification ठीक तो अब जो इसमें पहली चीज है आपका कि generation based classification कि जैसे computers को first generation, second generation, third generation ये पूरी वीडियो मैं channel पे डाल चुका हूँ previous video आप उसको refer कर लेंगे ठीक है तो मैं भी कोशिस करूँगा उसका description आप उसका link इस वाली वीडियो का मैं आपको description में भी डाल दूँगा तो वहाँ पे आपको पूरा generation के बारे में computer के मिल जाएगा अब हम लोग next बात उसको repeat करने से आपका time based होने से कोई फायदा नहीं अब आप आजाईए next है हमारा purpose based classification तो purpose based classification में क्या होता है कि कोई भी जो computer है वो किस purpose से तो इसको अगर आप फर्दर classify कर सकते हैं दो category में ए एक तो हो गया general पर्पस जनरल पर्पस दूसरा हो गया special purpose ठीक है तो जनरल पर्पस जो computer बनाये जाते हैं वो to accomplish the general task जो general काम करने के लिए बनाये जाते हैं जो बारे daily life में जैसे game खेलने के लिए हो गया various calculation perform करने के लिए हो गया account maintain करने के लिए हो गया तो यह सब में जो computer यूज होते हैं यह आपके general purpose computer होते हैं और special purpose जो होते हैं वो किसी particular special task के लिए जैसे जैसे special task में बात कर सकते हैं weather forecasting है मौसम का हाल weather forecasting ठीक तो उसके लिए जो computer बनाये जाएगा वो जनरल वाले computer वाले उसके लिए नहीं काम कर पाएंगे जो किसमें सेंसर लगे होते हैं और भी तमाम technologies का इस्तेमाल होता है ठीक तो जैसे weather forecasting हो गया satellite launching हो गया medical diagnostic हो गया यह सब जो है काम आपका weather forecasting हो गया satellite का launch करना हो गया launching और आपका जो है medical में जो use होते है medical diagnosis में इन सब में special purpose computer यूज होते है यह general वाले computer जो आपके game खेलने के लिए जो आपका office का काम करने के लिए और जो आपका account maintain रखने के लिए वो यह सारे काम नहीं कर सकते हैं ठीक है तो यह हो गए आपके special purpose computer अब उसके बाद next जो बात आती है function based classification function based classification की बात का मतलब क्या हुआ कि जो हमारा computer है अच्छा पहले स्कूम classify कर दे कि जो function based computer होते हैं वो भी आपके तीन तरह के होते हैं function based computer तीन तरह के एक होता है आपका analog analog computer computer दूसरा डिजिटल computer और तीसरा जो होता है इन दोनों का mix that is called hybrid hybrid computer ठीक है analog computer क्या होते है कि वो computer जिनका जो input होता है ठीक है और जो उनका output होता है वो दोनो analog होते हैं देखिए अब इसमें थोड़ा सा technical यह आ रहा है कि analog क्या होता है digital क्या होता है इसमें हम आपको बड़े आराम से एक ची समझा दे कि आप सिंपली समझें वो parameter यह कोई भी quantity जो time के साथ यह magnitude है उसका है ना जो time के साथ vary कर रही है time के साथ उसका amplitude यहां पर इतना था यहां इतना था यहां इतना हो गया यहां इतना हो गया यहां यहां पर और कम जो जैसे for example हम जो बोल रहे है audio voice human voice जो होती है ठीक है वो क्या है वो analog है क्यों क्योंकि भाई आदमी same आदमी जैसे मैं lecture ले रहा हूँ तो कभी आवाज धीवे निकल रही है कभी तेज निकलती है कभी volume high होता है low होता है speed fast होती है slow होती है तो यह सारी तो that type of signal is called analog signal यह बहुत basic आपको fundamental से बने समझा दिया आपको ठीक है न तो ऐसे computer जिनका input और output दोनो signal analog होते हैं they are called analog computer clear अब आ जाईए digital पे digital computer क्या होता है तो मैं भी simply आपसे कहा दूँ कि इन computer का जो input और output है दोनों digital signal होते हैं चलिए बात पतम हो गई लेकिन मुद्दा यह है कि digital signal क्या होते है ठीक तो analog signal तो हमने बता दिया कि time के साथ उनका magnitude vary करता है digital signal में क्या होता है कि ऐसे signal जिन में केवल दो level of amplitude होता है मतलब अभी आपको बताते हैं जैसे माली टाइम है यह हमारा signal का amplitude हो गया है तो इसमें क्या होगा कि या तो signal नहीं होगा और या तो होगा तो इतना ठीक या तो फिर नहीं होगा इतना होगा तो फिर इतना यह देर आर अउनली टू लेवल माली जम ने इसको 0 कहा और इसको से 10 कहा तो यह तो signal होगा तो इतना होगा यह बहुत ही layman की तरह मैं आपको समझा रहा हूँ हूँ ठीक है कि ताकि अगर जो हमारे non-trick trade के भी जो बच्चे जो students है जो art side की भी जो students है वो art side के students का मतलब यह नहीं कि वो उनको यह clear नहीं होगा इसमें क्या होता है इसमें केवल डो लेवल होते हैं इस तरह का जो इसी को computer इसको 1 मान लेता है इसको 0 इसको 1 इसको 0 अभी और आगे चलेंगे तो बताएंगे आपको तो digital computer क्या होते हैं जिसके input signal और output signal दोनों digital होते हैं ठीक अब आजाईए तीसरा hybrid computer hybrid computer में दोनों चीज़े आ गई कि इसका जो है input signal और output signal जो हम इसको input देंगे फिर जो भी calculation करने के बाद ये हमको output देगा वो analog हम दे भी सकते हैं, analog मिल भी सकता है, digital दे भी सकते हैं, digital मिल भी सकता है तो इस type of computers are called hybrid computer ठीक है ये clear होगे आपको अब इसमें एक चीज़ ये आती है कि computer कौन-कौन से calculation ये कौन-कौन से काम करते हैं ठीक, तो जैसे अगर हम मोटा-मोटा बात करें, तो जो हमारी ये unlock computer है, ये mathematics अब आज के समय में तो आप देख रहे हैं कि computer लगबग सारे ही काम करते हैं, ठीक है ना? करते हैं, कर सकते हैं, उस तरह उनको प्रोग्राम किया जा सकता है, लेकिन mathematical में जैसे आपका हो गया, logarithmic वाला काम हो गया ठीक है, second है summation, जोडने का, third है exponentiation, fourth है calculus, fifth है multiplication and division, ठीक, ये सारे काम जो है, ये computers perform कर सकते हैं so this was all about the function based classification, अब आ जाईए, brand based, brand है ना? देखिये, brand based जो computer होते हैं, वो, they can be classified into three categories, ठीक है? पहला है आपका, एक तो जो, apple based होते हैं, iOS based होते हैं, computer, दूसरा IBM PC होता है, और तीसरा होता है आपका apple of link machine tosh, ठीक है, computer, brand based की हम लोग बात करेंगे, तो generally ये तीन तरह के होते हैं, बाकि ये, नहीं कहिएगा कि Samsung का और जेनित का और आपका ये, LG का और इसका और उसका computer लिया है हमने, वो मतलब नहीं है, यहां पे जो होता है आपका, एक है आपका IBM, IBM बहुत बड़ी company है, इसका पुरा full form है, international business machine, international, इसको आप चाहिए तो आप लिग भी सकते हैं, international business machine, ये, इस्टैबलिज की गई थी ये company, 1924 में कहां पे, United States of America में है, ठीक, पहला तो ये हो गया, दूसरा क्या होता है, ये तो IBM company के ही जो computer हो गया है, दूसरा क्या होता है, दूसरे होता है, IBM compatible, IBM compatible computer वो computer होते हैं, जो IBM company के नहीं होते हैं, लेकिन उसमें most of the parts होते हैं, वो IBM के होते हैं, और वो इसी वाले computer की technology पे काम करते हैं, चुकि ये थोड़े से सस्ते पढ़ते हैं, तो जो लोग ये नहीं afford कर पाते हैं, वो IBM compatible ले लेते हैं, ठीक, IBM compatible का मतलब क्या हुआ, वो computer जो लगपग इसी technology के closer हो, और इसी के फेरी-फेरल, मतलब इसी के input-output devices को इस्तमाल करें, तो चुकि ये महेंगे होते हैं, इनकी अपेक्षा, तो जो लोग ये नहीं afford कर पाते हैं, वो इससे अपना कारे कर लेते हैं, और तीसरा जो आप लोगों ने सुना होगा, एपिल मैसिन्तोष, एपिल मैसिन्तोष, इसमें देखिए, एपिल मैसिन्तोष में क्या है, एपिल कमपनी का नाम है, ये करीब 1970 में established की गई थी, USA में, ठीक, और जो ये ले, जो जो कंप्यूटर ये बनाते हैं, उस कंप्यूटर का नाम है, मैक बोलते हैं शौर्ट में या मैसिन्तोष, एपिल इस दा कंपनी नेम, and the product name is, मैक कंप्यूटर और मैसिन्तोष, ठीक, तो ब्रांड बेस्ट हम लोग जनरली, ये तीन कंप्यूटर कहलाते हैं, ठीक है, अच्छा, अब इसमें ब्रांड बेस्ट में एक चीज और आती है, कि जब हम IBM या IBM Compatible की बात करते हैं, तो इसमें जो कंप्यूटर डेवलप किये गए थे, इन दोनों के लिए हम बात कर रहा है, ये टेक्नलॉजी वाइस, टेक्नलॉजी वाइस, इनको हम तीन केटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, एक कहलाता है, एक्स्टी कंप्यूट दूसरा AT कंप्यूटर और तीसरा आपका PS2, एक्स्टी होता है, एक्स्टेंडेड टेक्नलॉजी, ये होता है, एडवान्स टेक्नलॉजी, ठीक है? और PS2 जो होते हैं, ये PS2 कंप्यूटर जो है, ये IBM भी बनाता है, और Apple भी बनाता है, इसके अंदर Motorola आपने नाम सुना होगा जब से मोबाइल ले आया, इंडियन मार्केट पर तो हर वेक्ती जानता है, Motorola प्रोसेसर होते हैं, Motorola बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत पुरानी कंपनी है, किसकी? मोबाइल की बात नहीं कर रहे हैं, प्रोसेसर बनाने की, Motorola के जेड़ेटी और ये सब जो प्रोसेसर, जो प्रोसेसर मतलब कंप्यूटर का जो मेन पार्ट होता हार्ट, तो Motorola जो है, सबसे बड़ी कंपनी है, या बन आप दे लार्जेस कंपनी है, वर्ल्ड में, प्रोसेसर बनाने की, ठीक, तो ये जो PS2 कंप्यूटर होते हैं, ये IBM भी बनाता है, Apple भी बनाता है, इसके अंदर प्रोसेसर किसका यूज होता है, मोटरोला कंपनी का, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, अब उसके बाद लास्ट जो मसता है, वो आपके डेली लाइफ से जुड़ी हूई चीज है, साइस बेस, जैसे आज आप देख रहे हैं, हर जगा कंप्यूटर, छोटी चीज में कंप्यूटर, बड़ी चीज में कंप्यूटर, तो साइस बेस्ट, ठीक है, तो साइस बेस्ट जो कंप्यूटर होते हैं, वो आपके सुपर हो गया, फिर मेन हो गया, फिर माइक्रो हो गया, मिनी हो ग होते हैं वो जैसे आपके पहला क्या हो गया सुपर कम्प्यूटर कि अभी बात करते हैं इनकी ठीक सुपर कम्प्यूटर के बाद में फ्रेम मेन फ्रेम कम्प्यूटर उसके बाद बाद आती है मेन फ्रेम के बाद आप चाहे तो माइक्रो भी लिख सकते हैं या कोई हार्ड एंड फास्ट वो तो है नहीं चाहे तो उसके बाद आप मेनी लिख सकते हैं ठीक है सुपर कम्प्यूटर हो गया उसके बाद आप मेन फ्रेम हो गया फिर मीनी कम्प्यूटर हो गया फिर माइक्रो कम्प्यूटर ठीक है उसके बाद और आगे चलिए तो डेस्टॉप कम्प्यूटर डेस्टॉप कम्प्यूटर्स फिर लैप्टॉप आजकल हर आदमी रखता भी है और जानता भी है लैप्टॉप कम्प्यूटर्स फिर इन से छोटे होते हैं जैसे मोबाईल समझा लीजे मोबाईल की तरह पैम टॉप पैम माने यह हाथ की अदेली होती है ना देट्स वाई देयर काल पैम टॉप कम्प्यूटर्स ठीक है फिर है आपका टैबलेट टैबलेट कम्प्यूटर्स ठीक है उसके बाद कुछ और कम्प्यूटर्स होते हैं जैसे पीडिये हो गया वर्क उसके बाद पीडिये और वर्क स्टेशन इस सब डिफरेंट तरह के कम्प्यूटर ही है जिसका जैसे यूज किया जाता है उस हिसाफ से उसको नाम दे दिया गया है साइस वाईस जो है अपना हतेली और और ओर छोटे साइस से लेकर बड़े पीडिये होता है परसनल डिजिटल एसिस्टेंस एसिस्टेंड और वर्क स्टेशन हो गया आपका वर्क स्टेशन ठीक है, ठीक है तो साइस वाईस जो है computers को हम इस तरह classify कर सकते हैं अलग-अलग size के हिसाब से जैसे आपका सबसे पहली बात हम करते हैं कि जो super computer होते हैं इस super computer क्या होते हैं super computer मतलब कि the most powerful computer available at present time in this world इस समय विश्व में जो सबसे powerful computer मौजूद है वो super computer है इसलिए ये complex होते हैं design में और बहुत बड़े होते हैं size में ठीक है उस एक काम करेंगे क्योंकि अभी ये काफी कुछ जादा हो जाएगा तो आपको confusing हो जाएगा अभी हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा size based classification है ठीक है इसको हम next lecture में केवल इसका ही lecture ले ले लेते हैं तो अभी अगर इसी को और continue करेंगे तो सब आप लोग का mix हो जाएगा तो आयोग कि इसको यहाँ पर छोड़िए size based classification ये सारे topics हम next lecture में आपको clear कर देंगे तो उससे क्या होगा कि mashup नहीं होगा अभी आज जो आपने classification पड़ा है कि depending upon this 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 वो दिवायंग में रखिए व्योंकि सुपर कंप्यूटर क्या होता है यह आपके जो है जो सबसे most powerful computer available है जो आपके satellite communication में weather forecasting में फ्लट forecasting में parallel computing में इन सब में यूज होते हैं फिर mainframe आता है mainframe कहां यूज होता है फिर mini हम लोगा जो offices में लगा होता है वो mini computer हो गया फिर micro पे आजाएए तो micro में और छोटे जैसे mobile अगरे आप आजाएए या और इसे छोटे size में वो micro हो जाएगा फिर लोटेंगे यह desktop तो यह desktop काईजे से mini computer है तो यह mix हो जाएगे that's why मैं इस lecture को यहीं पर उप रहा हूँ और size based classification जो है इसको हम लोग next lecture में डिसकस करेंगे तो I hope कि आपको वीडियो content clear हो रहा होगा आपको यह पसंदार हो वीडियो अगर वीडियो आपको वीडियो content clear हो रहा है तो please आप वीडियो को like कीजिए, share कीजिए कोई confusion है या कोई query है तो आप comment line में पूछ सकते हैं और अगर आप channel पर नए आए हैं तो channel को subscribe कीजिए Thank you